Hello class 8 student, this is our future step book and today we will read chapter number 1 India my motherland. It is written by Anam. Let us start. बच्चों, इसमें हमारी जो India है, हमारी जो मदरलैंड है, उसके बारे में बताया गया कि हमारी जो मदरलैंड है, तो India क्या है, यूनिक कंट्री है, क्योंकि यहाँ डिफरेंट टाइप के लोग हैं, डिफरेंट लैंग्वेज हैं, डिफरेंट स्टेट हैं और each state have their unique culture. जितने भी स्टेट हैं उनके अलग अलग कल्चर हैं। तो ये हमारी India के बारे में बताया गया और उसके बाद हम सब लोग एक साथ बड़े प्रेम से, बड़े भाईचारे के साथ में रहते हैं। तो चलिए देखते हैं इसमें क्या है। The songs of delight, the festival of colour and light, every Indian celebrate life, overcome stress and strife. Okay, और यहाँ पे कह रहे हैं the song of delight. Delight means होता है खुशी के गीत। हमारे जो India वाले लोग हैं वो हमेशा कैसे करते हैं, खुशी के गीत गाते हैं, चाहे वो होली का फेस्टिवल हो या फिर दिवाली फेस्टिवल हो। तो जो होली फेस्टिवल वो क्या है, कलर ऑफ फेस्टिवल है, और जो दिवाली वो क्या है, लाइट का है, रोशनी का त्यौहार है। और यहाँ पे सारे जो त्यौहार है वो बहुत ही हंसी खुशी मनाई जाते हैं। एवरी इंडियन सेलिब्रेट लाइफ, जितने भी इंडियन हैं वो अपनी लाइफ को सेलिब्रेट करते हैं। और क्या होता है, जब फेस्टिवल आते हैं, जब घर में खुशियाँ आती है, तो वो क्या हो जाते हैं, ओवरकम स्ट्रेस एंड स्ट्रेस। उनका जो स्ट्रेस है, उनका जो टेंशन है, वो क्या हो जाता है, दूर हो जाता है थोड़ी देर के लिए। उनकी जो डिफ़िकल्टी है वो दूर हो जाती है और वो खुशी से सारे फेस्टिवल को एंजॉय करते हैं। The green field sway to the beat of a hearts, joyous and vibrant every part. ठीक है, अब यहाँ ग्रीन फील्ड, यहाँ पे अब बात हो रही है हमारे हार्वेस्ट फेस्टिवल की। ठीक है, वो तो हमारे जो फेस्टिवल थे कौन सा था, होली और दिवाली था। अभी यहाँ पे हार्वेस्ट फेस्टिवल की बात हो रही है। जो हार्वेस्ट फेस्टिवल है वो अलग अलग स्टेट में अलग अलग जगह मनाए जाते हैं। ठीक है, जस्ट लाइक ये देखिए आप, पंजाब में बैसाखी मनाया जाता है, असम में बिहू मनाया जाता है, तमिलनाडु में पोंगल मनाया जाता है, और ये यूपी और राजस्थान में यहाँ मकर संक्रांति मनाया जाता है। तो ये सब क्या हार्वेस्ट फेस्टिवल। हार्वेस्ट फेस्टिवल में क्या होती है, जो हार्वेस्ट है वो पूरी तरह से ग्रो हो जाती है और फिर उनके कटिंग का टाइम आ जाता है। तो उसमें क्या होता है, the green field sway to the beats of the heart. जो ग्रीन फील्ड है वो बता रहे हैं कि वो ऐसे लहराते हैं खेत और उनमें से एक साउंड निकलता है, एक हार्ट का साउंड निकलता है, बीट निकलती है उसमें से। Joy and the vibrant every part, जो पूरे हमारे हमको भी और पूरी धरती को भी क्या करते हैं, जॉयफुल कर देते हैं, वाइब्रेंट कर देते हैं हर एक पार्ट को। Each one busy is building bridge, और हर कोई व्यक्ति क्या होता है, ब्रिज बनाने में बिजी हो जाते हैं। यहाँ ब्रिज, बिल्डिंग ब्रिज का मतलब है कि एक दूसरे के साथ हाथ से हाथ मिला के, कंधे से कंधा मिला के काम करना। Peace flow इन रेवेंस एंड रीच, और जो पीस है, जो शांति है, पूरा पहाड़ों से लेते हुए, पहाड़ों की चोटियों से लेते हुए नीचे धरती, यानी कि ऊपर से नीचे तक, बॉटम से लेके उत्तर से लेके पश्चिम, पूरब, पश्चिम, दक्षिण से लेके चारों तरफ शांति ही शांति बहती रहती है। ऐसा हमारा देश है, क्योंकि यहाँ पे लोग एक दूसरे को कोऑपरेट करके चलते हैं। देखिए जब हार्वेस्टिंग टाइम आती है, आप देखते हैं खेतों में कितने लेबर्स होते हैं, कितने मजदूर होते हैं जो फटाफट सारा काम करते हैं। <clears throat> तो इसको भी वो खुशी खुशी जॉय करते हैं। फिर है हमारा last stanza, all are trying listen to their inner voice. और फिर क्या फेस्टिवल, और फेस्टिवल हमको क्या बताता है? All the trying to listen to their inner voice. और, और हर व्यक्ति एक दूसरे की बातों, बातों को सुनने की कोशिश करता है, उसकी इनर वॉइस को सुनने की कोशिश करता है। ठीक है, यहाँ पे, अ, जब फेस्टिवल होते हैं तो लोग क्या करते हैं, एक दूसरे को बधाई देने जाते हैं, एक दूसरे को, एक दूसरे से गले मिलते हैं और एक दूसरे, एक दूसरे की मन की बात को समझते हैं। Each one is understand and the other with poise. और बड़ी शांति से लोग एक दूसरे को समझने की कोशिश करते हैं। India is a school to learn from. और जो India है वो एक जानने सीखने का स्कूल है। ठीक है, जानने सीखने का स्कूल है। स्कूल क्यों है? क्योंकि स्कूल में हम बहुत सारी चीज़ें सीखते हैं। उसी तरह से हमारी जो कंट्री है यहाँ पे हम बहुत सारी चीज़ें सीखते हैं। क्या सीखते हैं? हम लोग एक साथ रहना सीखते हैं, एक साथ एक दूसरे की हेल्प करना सीखते हैं, शांति के साथ रहना सीखते हैं और बहुत सारी चीज़ें हैं, बहुत सारी अच्छी चीज़ें हम रहना उसमें India में हम सीखते हैं। Here helping each other it's the norms. Norms मतलब होता है मूल्य, मूल्य मतलब जो हमारा बिहेवियर है। यहाँ पे एक दूसरे की मदद करना एक आचरण है, एक आचरण है। आचरण मतलब एक बिहेवियर है कि हम यहाँ पे एक दूसरे की मदद करते हैं। ठीक है, तो ये हमारे India का एक, एक क्वालिटी है कि हम लोग सारे एक हारमोनी के साथ में रहते हैं और एक दूसरे की हेल्प करते हैं। फेस्टिवल हैं, बहुत सारे फेस्टिवल हैं जिसको पूरा India ही सेलिब्रेट करता है। हर पार्ट में अलग-अलग चीज़ें हैं, अलग-अलग फेस्टिवल हैं। तो ये क्वालिटी है हमारे India की कि हमारा India ऐसा है। इसलिए जो फॉरेनर्स होते हैं हमारे India में मूविंग करने के लिए आते हैं, देखते हैं वहाँ के कल्चर के बारे में, इन्हें बहुत ही अच्छा लगता है। पूरे वर्ल्ड में एक India ही ऐसा है जहाँ पे डिफरेंट लैंग्वेजेस हैं, डिफरेंट स्टेट हैं, डिफरेंट कल्चर हैं, डिफरेंट क्लोथ हैं और सब एक दूसरे से कनेक्ट हैं। ओके, चलिए देखते हैं अब नेक्स्ट। फर्स्ट ऑफ ऑल आप देखिए एक्सरसाइज, एक्सरसाइज चेकआउट करिए। Now see the fill in the blanks, question answer I will tell you. ये वोकेबलरी पार्ट है, इसको आपको करना है। तो question number B you can see.
Question number one, what does the building bridges mean? चलिए, बिल्डिंग ब्रिजेस का मीन्स क्या है? According to the poem, building bridges mean to make relation of harmony. एक दूसरे के साथ प्यार का व्यवहार बनाना, प्यार का संबंध बनाना, ब्रदरहुड का संबंध बनाना और प्रेम का संबंध बनाना, यही है हमारा building bridge. Okay, which line tell there is the peace in the country? कौन सी लाइन है जिससे पता चला शांति हमारे पूरी कंट्री में है? Peace follows in ravines and trees, ये जो लाइन है ये बताती है। This line tell that the there is a peace in the country. Question number three, how does each one try to understand the other person? किस तरह से एक आदमी दूसरे आदमी को समझने की कोशिश करता है? Each one tries to understand the other person listening to their inner voice. एक दूसरे की आवाज़ को सुन के एक दूसरे को समझने की कोशिश करते हैं। What do you, uh, what does the word norms means? Norms का means, norms means usual pattern, behavior, हमारा व्यवहार, एक जनरली व्यवहार, एंड वैल्यूज और हमारे मूल्य। What can other country learn from India? दूसरी जो कंट्री India से क्या सीख सकती है? Other country, uh, can learn from India that how can we live in peace, कि हम लोग कैसे शांति से रहते हैं, मेकिंग ब्रदरहुड, अपना भाईचारा बना के रहते हैं शांति से, and respect to each other, एक दूसरे का रेस्पेक्ट करते हैं, and helping each other with our norms, और अपने मूल्यों, मूल्यों के साथ में, अपने आचरण के साथ में हम दूसरे, दूसरे की हेल्प करते हैं। ओके, तो ये था हमारा lesson first for class eight. Now goodbye, take care.